हेलो गाईज कैसे हो आप लोग आसा करती हूँ आप अच्छे होंगी और स्वस्त होंगी देखिए मैं आज आपको केल सरकार की योजनाए योजनाओं के बारे में बताऊंगी जो पेपर की परपस से इंपोटेंट है चाहे वो आरो ए आरो का हो या फिर एस्टेट का हो या फ फोर का देखिए योजनाए नमामी गंगे योजना सुबारम नमामी गंगे योजना की सुबारम दस जुलाई दो हजार चोदे को जल संसादन मंत्राल ले दुआरा हुई और इसका उद्देश है गंगा नदी के संरक्षन एवं सुद्धी हेद। अगली योजना देखिए परदान मंत्री जंधन योजना इसका सुबारम 28 अगस्त 2014 को वित मंत्राल ले दुआरा हुई और उद्देश है सभी परिवारों में कम से कम एक बैंक खाता होुई और देखिए 26 फरवरी 2020 तक 38.18 करोड खाते खोले जा चुके हैं परदान मंत्री जंधन योजना में और नाब 2 लाग खार रुपे का दुर्गटना भीमा तता 30,000 रुपे का जीवन भीमा अगली योजना देखिए मैक इन इंडिया इस मैक इन इंडिया की सुरुआत 25 सितंबर 2014 को हुई इसका उद्देश्य है देश में मैनुफेक्चरिंग को बढ़ावा देना अगली योजना देखिए सांसद आधर्स ग्राम योजना की सुरुआत 11 अक्टूबर 2014 को हुई जै परकास नाराण के जनम दिन पर हुई और इसका उद्देश्य है परतियक सांसद द्वारा वर्स 2019 तक 3 गाओं तथा वर्स 2014 तक 8 गाओं को गोद लेकर विक्सित करना है अगली देखिया भ्यान मीशन इंद्र धनूफ अभ्यान इसकी सुरुवात 25 दिसंबर 2014 को केंद्री सवास्ते मंत्रा लेद्वारा हुई और इसका उद्देश्य है 2020 तक संपुन टीका करन के लक्ष को प्राप्ट करना इस योजना के अंतरगत साथ बिमारियों को डिफ्धीरिया काली खासी और तिटनेस, पोलियो, टीबी, खसरा, हैपेटाइटिस, बी के लिए टीका करन होगा अगली योजना देखेए बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ योजना इसकी सुरुवात 22 जनवरी 2015 को महिला बाल विकास मंत्रा लेद्वारा हुई इसका उद्देश से लेंडिंग समानता को बढ़ावा देना और लिंगा अनुपात को बढ़ाना अगली योजना देखेए परधान मंत्री मुद्रा योजना सुबारम आठ अप्रेल 2015 को इसकी सुरुवात भी देखेए मुद्रा माइक्रो यूनिट डवलप्मेंट एंड रेफिसियंस एजिंसी इसका उद्देश्य है सुक्समुद्यमको के छेतर में विक्साज के लिए वित्यस साहता परदान करना एवं रिन परकार सीसु किसोर तरुन उपलब कराना सीसु के तहट पचास हजार किसोर के तहट पाँच लाग तथा तरुन के तहट दस लाग रुपे तक के लोन देने का प्रावधान है एक बार हो देख लिजी से परदान मंत्री मुद्रा योजना की सुरुवात आट अपरेल दो हजार पंद्रा को हुई मुद्रा इसकी फुलपो में M से माइक्रो, U से यूनिट और D से डवलप्मेंट और R से रिफियंस और A से एजनसी इसका उद्यश है सुक्समम उद्यमो को उद्यमो के छेतर के विकास के लिए वित्य साहिता प्रदान करना एवं रिन उपलब कराना सीसू के तहट पचास अजार और किसोर के तहट पाँच लाग तथ अत्तरून के तहट तस लाग रुपे तक के लोन देने का प्रावधान है अगली योजना देख लीजे आप लोग सुबारम अटन पैंसन योजना की सुरुवाद 9 मई 2015 को वित मंत्रा लेद्वारा हुई और इसके अंतरगत 18 से 40 वर्स के व्यक्ति बैंक में जमा किये गए रुपे के आधार पर 1000 से 5000 तक का पैंसन प्रावध कर सकती है अगली योजना देख लीजे आप लोग देखें अमरूद अमरूद योजना इसकी सुरुवाद 24 जून दो हजार 24 को हुई आप देखें अमरूद या अमरीद का लोग अमरूद का फुल पुम क्या है यह से अटन एम से मीसन फोर और यह आपका आर से रेजुवेंसन एंड अर्बन ट्रांसफोर्मेशन ठीक है ए से अटन एम से मीसन फोर रेजुवेंसन एंड अर्बन ट्रांसफोर्मेशन इसकी फुल पुम है पेपर में यह अमरूद दे दिया जाएगा और तो इसकी फुल पुम पूछ लिग जाएगी आप लोगों से ठीक है यह भी अब फुल योजना के अंतरगत 100 स्मार्ट सीटी बनाने 500 सहरों में आधार भूत सुवीदाओं का विकास करने और 2022 तक सहरी इलाकों में सभी के लिए घर बनाने की योजना सामिल है तो हम रूत योजना की फुल भूम क्या है टाटल मीशन फोर रेजुवेन नेशन एंड आर्बन ट्रांसफोर्मीशन इस योजना के अंतरगत 100 स्मार्ट सीटी बनाने 500 सहरों में आधार भूत सुवीदा को विकास करने और 2022 तक सहरी इलाकों में सभी के लिए घर बनाने की यो देशन की सुरवात 25 जूद डो हजार 2015 को हुई और इसका उद्देशय की है 100 सहरों का चैन का विकास करना सिंगापुर के सहयोग से अगली योजना देखें परधान मंत्री आवास योजना की सुरवात 25 जूद 2015 को हुई और इसका उद्देशय है 2022 तक 2 करोड नए घरों का निर्मान करना क्या है इसका उद्देश से है 2022 तक 2 करोड नए घरों का निर्मान करना अगला मिशन देख लीजिए Digital India Mission इसकी सुरुवात 1 जुलाई 2015 को हुई उद्देश से सरकारी सेवाओं को Digital India Mission का सुबारम 1 जुलाई 2022 को 2015 को हुआ और उद्देश सरकारी सेवाओं को इलेक्ट्रोनिक ली जनता को उपलब्द कराना है इसकील इंडिया मिशन इसकील इंडिया का सुबारम 15 जुलाई 2015 को हुआ इसका उद्देश यह 2022 तक देश के युवाओं का कोशल विकास करना बीन देयाल उपाद्या गराम जोती योजना का सुबारम 25 जुलाई 2015 को हुआ इसका उद्देश सबी गाओं का विदूती करन करना अगली योजना सागर माला पर योजना इसका सुबारम 35 जुलाई 2015 को हुआ और उदेश्य बंदर गाहों का विकास तथा उन्हें सड़क या रेल परिवेहन से जोड़ना उदे योजना सुबारम 5 नमबर 2015 को कोईला एम उर्जा मंत्रा लेदुवारा उदे का फुलपो में उज्वल डिस्कॉम एसोरेंस योजना इसका उदेश्य बिजली वित्रण करने वाली कमपनियों का वित्रण सुधार हेतु इस योजना से जुड़ने वाला पहला राज्य जार खंड है अगला मिसंदे के शामा परसाद मुखरजी रूबरन मिसंद सुबारम 25 भरवरी 2016 का उदेश्य गाओं का कलश्टर आधारित विकास सेतु भारत भारतम योजना सुबारम 4 मार्च 2016 को केंद्रिय सड़क एवं परिवेन मंत्राल्य दुआरा उदेश्य राष्टे राजमार्गों को रेलवे क्रोसिंग रहित बनाने के लिए सुबारम 4 मार्च 2016 को केंद्रिय सड़क एवं परिवेन मंत्राल्य दुआरा उदेश्य राष्टे राजमार्गों को रेलवे क्रोसिंग रहित बनाने के लिए अगले स्टेंड अप इंडिया का सुबारम 5 अप्रेल 2016 को वित मंत्राल्य दुआरा हुआ और इसका उदेश्य नई कमपनिया इस्थापित करने हैं तू 10 लाग से 1 करोड तक का रिन परदान करना उडान योजना का सुबारम 27 अप्रेल 2017 को इसका पुरा नाम है उडे देश का आम नागरिक क्या नाम है 27 अप्रेल 2017 को पूरा नाम है उडे देश का आम नागरिक उडेश के आम नागरिकों को सस्ती हवाई यात्रा कराना उडेश्य क्या है देश के आम नागरिकों सस्ती हवाई यात्रा कराना परदान मंतरी उजवला योजना का सुबारम 1 मई 2016 को हुआ और इसका उडेश से BPL परिवारों को मुप्त LPG कनेक्शन देना इस योजना के अंतरकत सरकार दुवारा BPL परिवारों को परिवारों करेक्शन 1600 रुप्त की वित्य सहाइता परदान की जाती है अगली योजना देखिए के परदान मंतरी जन आरुगे योजना आयूसमान भारत इसका सुबारम 23 सितंबर 2008 को ज़ार कंड की राजधानी राची से हुआ और इसका उदेश है गरीब परिवारों को पांच लाग तक केस रहित सवास्ते सुविधा उपलब्द कराना वरिष्ट पैंसन बीमा योजना का सुब आरम एक जनवरी 2017 को भारतिय जीवन नीगम LIC दुवारा किया गया और इसका उदेश से साट वर्स और इससे अधिक आयू वरिष्ट नागरी को को गारंटी कृत ब्याज दर दस वर्सों के लिए आठ परति सद होगी एक बार और देखे वरिष्ट पैंसन बीमा योजना का सुब आरम एक जनवरी 2017 को भारतिय जीवन नीगम LIC दुवारा किया गया और इसका उदेश से साट वर्स और इससे अधिक आयू वरिष्ट नागरी को को गारंटी कृत ब्याज दर दस वर्सों के लिए आठ परति सद होगी अगला दीन दयाल उपाद्याए इसपर्स इसपर्स योजना का सुबारम 3 नवंबर 2017 को हुआ इसका इसपर्स की फुलबो में स्कोलर्शिप फोर पर्मोशन ओप एप्टिट्यूड एंड रिसर्च रिसर्च इन इस्टेंप एज ए होबी शटी वे नोवी के बच्चों की डाफ टिकट संग्रे में रूची है तू छात्रवर्ती योजना लाब अधिक तम 40 चात्रों को कुल 6,000 रुपे पर्ति वर्स की चात्रवर्ती बिल्ला अगली योजना देखे परदान मंत्री वे वंदना योजना इसका सुबारम 21 जुलाई 2017 को और इसका उद्देश है 16 वो 60 या उससे अधिक आयू वर्ब के वरिष्ट नागरिकों को मासिक पैंसम विकल्प चुनने पर 10 वर्सों हेतू परदान मंत्री वे वे वंदना योजना इसका सुबारम 21 जुलाई 2017 को और इसका उद्देश है 60 या उससे अधिक आयू वर्ब के वरिष्ट नागरिकों को मासिक पैंसम विकल्प चुनने पर 10 वर्सों हेतू आठ परतिसत की गारंटी सुदा रिटर्न परदान मंत्री सहज बिजली हर घर योजना सो भागय का सुबारम 25 सितंबर 2017 को विधूत मंत्राल्य दुआरा इसका उद्देश है देश में सभी घरों का विधूती करन सुनिचित करना सुबारम 25 सितंबर 2017 को विधूत मंत्राल्य दुआरा और उद्देश है देश में सभी घरों का विधूती करन सुनिचित करना पीयम किसान सम्मान निधी योजना के सुबार सुरुवात 24 वरवरी 2019 को परदान मंत्री नरेंडर मोदी दुआरा हुई और इसका उद्देश है देश के सभी किसानों को 6,000 रुपे परतियक्स आए साहिता परदान करना यह साहिता 22,000 रुपे की तीन समान किस्तों में दी जाएगी अगली योजना देख लीजिया आप लो देखे परदान मंत्री सरम योगी मांधन योजना का सुबारम 12 फरवरी 2019 को हुआ योजना के पात्र आट, चालिस वर, अठारा या चालिस वर्स के ऐसंगटिक छेतर के सर्मिक जिनकी मासिकाय 15,000 रुपे या उससे कम है अगला कोश कम है, लाब 60 वर्स के आईउ होने वाले होने पर तीन हजार रुपे की मासिक पैंसन परदान मंत्री किसान मांधन योजना का सुबारम 12 सितंबर 2019 को राची जारखंड में हुआ और इसका लाब है, लाब 60 वर्स के आईउ होने पर नियुनतम रुपे तीन हजार परती महा पैंसन मिलना पात्र 18 से 40 वर्स के किसान जिनके पास दो हेक्टेर जमीन है अगली योजना देख लीजे आप लोग अगनी पत योजना इसकी घोशना इस योजना की घोशना चार 14 जून 2022 को हुई योग्यता बारवी या दस्वी या बारवी पास 17.5 से 21 या 22 वर्स इस योजना के तहट योजना योवाओं को चार साल के लिए तीनों सैनाओं थाल जल वायू में भर्ती किया जाएगा जिने अगनी वीर कहा जाएगा चार साल पर अगनी वीरों को सेवा निदी पेकेज के तहट 11.30 लाक रुपे का भुकतान किया जाएगा सेवा समाक्ति पर अगनी वीरों को C.A.P.F.M. असम राइफल में 10% आरक्षन दिया जाएगा साथ ही मेरिट के आधार पर 25% अगनी वीरों का चेहन इस्थाई रूप से किया जाएगा अगली योजना देख लिजे आप लोग PM.V.S.U. कर्मा योजना PM.V.S.U. कर्मा योजना का सुबारम 17.7.2023 को नई दिल्ली में हुआ उद्देश से पारम परीक सिल्प कारों और कारीगरों के 30 लाग परिवारों को बिना गारंटी के नियुन्तम ब्याजदर पर रिण मुहेया कराना है इसके लिए 13,000 करोड रूपे का बजट प्रावधान किया गया है इसके तहट 18 पारम परीक वैवसाव को सामिल किया गया है अगली योजना देखिए पीयम जन्मन योजना इसका सुबारम 15.9.2023 को पीयम मोदी दुआरा जहर कंड से हुआ है परदान मंत्री जन्जाती आदिवासी न्याय महा अभियान पीयम जन्मन का उद्देश्य विशेश रूप से कमजोर जन्जाती समूं की सामाजिक आर्थिक इस्थतियों में सुधार करना है यह योजना नो मंत्रालियों के माधियम से ग्यारा महत पूर्ण कारियों पर ध्यान केंडरीत करता है आवदी दो हजार तेइस चोविस चोविस से दो हजार पच्चिस चब्विस केंडरीत करोड़ के परिवेवाने इस अभियान में केंडर और राज्यों का अंस्करम से 15,336 करोड़ आठ और 8,768 करोड़ होगा पियम सूर्य घर मुक्त बिजली योजना का सुबारम 13 फरवरी दो हजार चोविस को पियम मोदी दुवारा किया गया इसे परधान मंत्री सूर्य उद्दे योजना के नाम से भी जाना जाता है इसके तहट एक करोड़ घरो के छट पर सोलर पैनल लगाए चाहेंगे जिससे हर महीने 300 यूनिट तक नीज सुल्क बिजली प्राफ्ट होगी इसके तहट 78,000 रुपे तक का सबसिटी का भी प्राफधान है